Hello दोस्तों, आज की वीडियो में बात करने वाला हूं हिमाचल प्रदेश के कैंडिडेट के लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ की। देखिए, हिमाचल में गरीब सवर्णों इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए 10 प्रतिशत आरक्षण कोटा लागू किया गया है और सामान्य वर्ग का बीपीएल कोटा समाप्त कर दिया गया है। तो देखिए, हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट की ओर से इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए जो 10 प्रतिशत आरक्षण कोटा लागू किया गया है, इसमें कौन कौन से कैंडिडेट शामिल हो सकते हैं और हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट की ओर से इस 10 प्रतिशत आरक्षण कोटे में शामिल होने के लिए क्या एलिजिबिलिटी criteria रखा गया है, इन सब की पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। हिमाचल में गरीब सवर्णों के लिए 10 प्रतिशत आरक्षण लागू हो गया है। आर्थिक रूप से कमजोर सामान्य वर्ग के लोगों को सरकारी नौकरियों और उच्च शिक्षण संस्थानों में प्रवेश के लिए 10 प्रतिशत आरक्षण मिलेगा। सालाना चार लाख से कम आय वाले परिवार इसके लिए पात्र होंगे। तो देखिए, इस आरक्षण व्यवस्था के साथ ही प्रदेश में पहले से लागू सामान्य श्रेणी के बीपीएल कैंडिडेट के लिए आठ प्रतिशत आरक्षण कोटे को समाप्त कर दिया गया है। तो देखिए, सामान्य श्रेणी के जितने भी कैंडिडेट बीपीएल के तहत आते हैं, वे सभी इस 10 प्रतिशत आरक्षण कोटे में शामिल किए गए हैं। तो देखिए, बीपीएल श्रेणी के आवेदकों को ईडब्ल्यूएस श्रेणी के तहत आवेदन करना होगा। इन्हें कोई अतिरिक्त सर्टिफिकेट बनाने की जरूरत नहीं होगी। आवेदन के दौरान इन्हें सिर्फ बीपीएल सर्टिफिकेट ही देना होगा। हालांकि ओबीसी, एससी, एसटी के बीपीएल अभ्यर्थियों के लिए तय सात प्रतिशत आरक्षण कोटे को समाप्त नहीं किया गया है। तो देखिए, अब हम बात करते हैं हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट की ओर से इस 10 प्रतिशत आरक्षण कोटे में शामिल होने के लिए कैंडिडेट के लिए क्या एलिजिबिलिटी criteria रखा गया है। तो देखिए, सामान्य वर्ग के सभी बीपीएल और वो गरीब अभ्यर्थी जिनकी पारिवारिक आय चार लाख से कम हो, ग्रामीण में एक हेक्टेयर से कम कृषि भूमि, शहरी क्षेत्र में 500 वर्ग मीटर से ज्यादा ना हो, घर या फ्लैट ढाई हजार वर्ग फुट से ज्यादा नहीं होना चाहिए, इनकम टैक्स देने वाले केंद्र व राज्य सरकार, बोर्ड, निगम और सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनियों के नियमित अनुबंध कर्मचारियों के परिवार के सदस्य पात्र नहीं होंगे। तो देखिए, यदि आप इस एलिजिबिलिटी criteria को फुलफिल करते हो तो आप इस 10 प्रतिशत आरक्षण कोटे में शामिल होने के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो देखिए, आरक्षण का लाभ लेने के लिए आवेदक को आय एवं संपत्ति सर्टिफिकेट बनाना होगा। तो देखिए, कोई भी इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन आवेदक जनरल श्रेणी के तहत भी आवेदन कर सकता है। अगर कोई ईडब्ल्यूएस आवेदक आरक्षण व्यवस्था के बजाय अपनी मेरिट के आधार पर चयनित होता है तो भी उसकी सीट को general category के तहत ही माना जाएगा और इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन कोटे की सीट के लिए इस श्रेणी के अगले कैंडिडेट पर विचार किया जाएगा। देखिए, ये थी पूरी जानकारी हिमाचल प्रदेश के गरीब सवर्णों को लागू किए गए 10 प्रतिशत आरक्षण कोटे की। यदि आज का वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही वीडियो का फायदा उठाने के लिए। आज के वीडियो में बस इतना ही। Thanks for watching.